Hello everyone, this is Rakhi Bhardwaj और आप हैं gyanpeeth institute में। आज की क्लास में हम नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ पर आपका फर्स्ट क्वेश्चन जो है वो देखिए, ये क्वेश्चन है which bacteria is responsible for nitrogen fixation in soybean. ठीक है, सोयाबीन में नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है? नाइट्रोजन फिक्सेशन का मतलब क्या है? देखो प्लांट्स के अंदर एक बड़ी प्रॉब्लम होती है, प्लांट्स को जो पौधे होते हैं उन्हें नाइट्रोजन तो चाहिए होती है, लेकिन वो नाइट्रोजन हवा में से नहीं ले सकते। ठीक है, कहाँ से नहीं ले सकते? हवा में से नहीं ले सकते सीधा। भले हवा में बहुत ज्यादा नाइट्रोजन होती है, ठीक है, सबसे ज्यादा नाइट्रोजन ही होती है, लेकिन वो हवा में से नाइट्रोजन नहीं ले सकते, उन्हें सॉइल में से नाइट्रोजन लेनी होती है जो कि फिक्स्ड फॉर्म ऑफ नाइट्रोजन होती है। ठीक है, यानी कि कंपाउंड की फॉर्म में होती है। तो ये सॉइल के अंदर नाइट्रोजन कहाँ से आती है? ये काम करते हैं बैक्टीरिया। ठीक है, बैक्टीरिया काम करते हैं सॉइल में नाइट्रोजन को लाने का। और बहुत ही बड़ी एडवांटेज होती है सोयाबीन के साथ, या फिर हम कह सकते हैं जितनी भी दलहन वाली चीजें होती हैं, लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं, दालें जो होती हैं, ठीक है, लेग्यूमिनस प्लांट होते हैं, उनकी जड़ों में आप देखोगे तो जड़ों के अंदर इस तरीके से नोड्यूल्स पाए जाते हैं। ठीक है, ऐसी गांठें पाई जाती हैं, इन गांठों के अंदर बैक्टीरिया रहते हैं। क्या रहते हैं? बैक्टीरिया। और ये बैक्टीरिया क्या काम करते हैं? ये नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का काम करते हैं। ओके, नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का काम करते हैं। तो इन्हें फर्टिलाइजर डालने की जरूरत नहीं होती। ऐसी जो दालें वगैरह होती हैं इनमें हम कभी भी फर्टिलाइजर नहीं डालते हैं क्योंकि अपनी नाइट्रोजन खुद फिक्स कर लेते हैं। ओके, आंसर सब दे रहे हैं, ए आंसर दे रहे हैं, लेग्यूमिनस देख करके दे रहे होगे। ठीक है, देखो ऐसा क्वेश्चन बहुत रेयरली आता है कि आपसे स्पीशीज पूछी जाए स्पेसिफिकली। ठीक है, तो आपको जरूरी नहीं है सारी स्पीशीज याद करो आप। ओके, मेन वर्ड जो आपको याद रखना है वो है राइजोबियम। राइजोबियम याद रखो बस, क्योंकि ये बहुत कॉमन है और छोटी क्लास, क्योंकि सिक्स से आपका जो टेंथ तक क्लास तक की बायोलॉजी होती है वही आती है और उसमें ये वर्ड ही पढ़ाया जाता है बच्चों को, राइजोबियम। ये बहुत रेयरली एक परसेंट क्वेश्चंस ऐसे होते हैं देखो बच्चों जो बहुत टिपिकल होते हैं, जो नहीं कर पाते। मैं भी होती तो शायद एक बार को कंफ्यूज हो जाती इसमें। ठीक है, तो यहाँ पर लेग्यूमिनोसेरम आंसर आपका सही होता अगर लेग्यूमिनस प्लांट दे रखा होता तो। ओके, लेग्यूमिनस प्लांट दे रखा होता या कह रखा होता कि मटर के अंदर, पी के अंदर होता या चने के अंदर होता, तो ये होता लेग्यूमिनस एरम। लेकिन इसका आंसर है जेपोनिकम, ठीक है, आंसर है इसका बी, राइजोबियम जेपोनिकम होती है स्पीशीज जो कि सोयाबीन की जड़ों के साथ जुड़ करके नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है। ओके, आज मेरा पहला क्लास है आपके पास। Okay, welcome Mohammad Arshad Khan. Okay and good evening everyone. Okay, तो ये क्वेश्चन आपको क्लियर है, आपको क्या चीज याद रखनी है वो है राइजोबियम वर्ड। ये वर्ड आपको याद रखना है, स्पीशीज याद रखने की कोई भी जरूरत नहीं है आपको, फालतू में दिमाग मत लगाओ, ठीक है ना। तो क्योंकि ऐसे क्वेश्चन बहुत रेयरली आते हैं, लेकिन राइजोबियम पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, ये हम पहले ही थोड़ा सा डिस्कशन हो चुका था, दोबारा से डिस्कस कर रहे हैं। ओके, टू फोर डी क्या है? देखो मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे क्वेश्चंस भी लिए हैं जो मैंने आपको पिछली क्लासेस में एक्सप्लेन कर दिए थे। अभी जो हमारी दो क्लास हुई है इसकी, उसमें मैंने आपको ये एक्सप्लेन किया था। हाउएवर क्वेश्चन नहीं थे ये, जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी थी उसमें मैंने आपको बताया था कि टू फोर डी क्या होता है और किस लिए ये यूज होता है। इसलिए मैंने यहाँ पे ये क्वेश्चन पुट अप किया है जिससे कि मुझे पता चले कि आप लोग कितनी मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो जल्दी से आंसर बता दीजिए, जो लोग मेरी पहली क्लास देख चुके हैं जल्दी से आंसर बता दीजिए इसका। तो क्या है इसका आंसर? देखो मैं आपको पहले बता दूं मैंने क्या क्या बताया था। मैंने आपको बताया था कि ये एक हार्मोन जिसे कि हम ऑक्सिन कहते हैं, प्लांट हार्मोन होता है एक ऑक्सिन, उसका इसमें पूरा स्ट्रक्चर है, ठीक है, केमिकल हार्मोन इसको बोल सकते हैं। लेकिन हम इसको यूज करते हैं अपनी खेती बाड़ी में यूज करते हैं हर्बिसाइड की तरह। हर्बिसाइड या हम कह सकते हैं खरपतवार, हिंदी में बोलते हैं खरपतवार नाशी, हर्बिसाइड। तो आंसर है आपका डी। जिन बच्चों ने भी डी आंसर दिया वो बिल्कुल सही है, ठीक है। जितेंद्र ने सही आंसर दिया, विकास ने भी, वेरी गुड, मुझे बहुत खुशी हुई देख करके कि आपको याद रहा। मैंने आपको ये एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताया था कि टू फोर डी क्या है, इट इज अ हर्बिसाइड, और वैसे इसका स्ट्रक्चर ऑक्सिन की तरह होता है, ऑक्सिन जो कि एक प्लांट हार्मोन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, due to which the blood has red colour. Red colour खून में किसकी वजह से होता है, ये भी हमने लास्ट क्लास में डिस्कस किया था। ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, बहुत कॉमन क्वेश्चन है और बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए, राइट। तो रेड कलर किसकी वजह से होता है? ब्लड का एक पिगमेंट होता है हमारे ब्लड में जिसे हम बोलते हैं हीमोग्लोबिन।
Right, haemoglobin last class में मैंने आपको बताया था इसका काम होता है कि ये ऑक्सीजन को कैरी कर रहा है। क्या कर रहा है ये? ऑक्सीजन को कैरी कर रहा है। अच्छा जल्दी से बताइए कि मेरी वॉइस आपको क्लियर है, कोई डिस्टरबेंस तो नहीं है? जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। कोई भी डिस्टरबेंस है तो प्लीज कमेंट कीजिए। ओके, तो कैरी ऑक्सीजन, और इसका काम ये भी है कि ये रेड कलर देता है हमारे खून में। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ओके, बहुत से बच्चों ने सही आंसर दिया इसका, बहुत अच्छी बात है। हित-, हितेश, राजकुमार, छाया। नेक्स्ट देखिए, red RBC has red colour due to, RBC का लाल रंग किसकी वजह से होता है? आरबीसी का लाल रंग किसकी वजह से होता है? अब आप ये मत कहना कि मैम ने तो ब्लड का रेड कलर बताया था, ये आरबीसी कहाँ से आ गए? तो मैंने आपको ये भी बताया था कि आरबीसी के अंदर ही हीमोग्लोबिन होता है। क्या होता है? हीमोग्लोबिन। तो ब्लड पूछे या फिर आरबीसी पूछे, आंसर एक ही है, ठीक है। आरबीसी के अंदर हीमोग्लोबिन होता है जो कि ऑक्सीजन कैरी करता है। तो अगर आपसे पूछेंगे कि ऑक्सीजन कैरी करने का काम हमारे अंदर जितनी भी कोशिकाएँ होती हैं उनमें से किस कोशिका का काम होता है, तो आप हीमोग्लोबिन मत टिक करना, ठीक है। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, क्योंकि कोशिका है आरबीसी, कि ये सेल है जो कि ऑक्सीजन कैरी करता है। क्लियर एवरीवन? तो इसका आंसर भी क्या होगा? हीमोग्लोबिन। ओके, लक्ष्मी, ललित, हितेश, सबने सही आंसर दिया है। नेक्स्ट देखिए, the reason of large scale diversity among the organism is. Large scale diversity, diversity मतलब कि विविधता जो होती है, डिफरेंसेस जो होते हैं, वेरिएशन जो होते हैं, वो किसकी वजह से होते हैं? देखो डिफरेंसेस मतलब जैसे कि, अ, मैं आपसे किसी ना किसी तरीके से अलग होंगी, ठीक है। इनफैक्ट आपके भाई बहन भी आपस में कुछ ना कुछ अंतर होगा उनमें, है ना। हर दो इंसानों में, हर दो इंडिविजुअल में कुछ ना कुछ डिफरेंस होते हैं, इसे हम बोलते हैं वेरिएशन या डिफरेंसेस, ठीक है। डाइवर्सिटी, तो ये डाइवर्सिटी किसकी वजह से होती है, क्या-क्या कारण होते हैं? सबसे मुख्य कारण इसमें होता है म्यूटेशन। वेरी गुड, जिसने भी सी आंसर दिया है सही है, म्यूटेशन इज द आंसर। उत्परिवर्तन, उत्परिवर्तन क्या होता है? इट इज सडन चेंज या random change, sudden random change.
in DNA. ठीक है, डीएनए, डीएनए क्या होता है, ये सारी इंफॉर्मेशन तो यही कैरी करता है, है ना। एक जनरेशन से आपके माता पिता से आपके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन आ रही है, इंफॉर्मेशन मतलब कैरेक्टर्स की जो इंफॉर्मेशन आ रही है वो डीएनए ही लेके जाता है। ठीक है, DNA is the carrier of heredity या क्रोमोसोम्स, कई बार क्रोमोसोम्स भी क्वेश्चन में लिखा होता है, तो chromosomes are the carrier of heredity. अगर इसमें कोई भी चेंज हो जाएगा तो उसको हम बोलेंगे म्यूटेशन। ठीक है, अगर डीएनए में कोई भी चेंज हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं म्यूटेशन। तो हमारे कैरेक्टर भी चेंज हो जाएँगे और कैरेक्टर चेंज हो जाएँगे तो क्या होगा, डिफरेंसेस जनरेट हो जाएँगे। तो डिफरेंसेस जनरेट होने का सबसे मुख्य कारण होता है वेरिए, अ, mutation. Clear everyone? Next question पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में है which of the following does not have sex chromosome. कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म है जिसमें सेक्स क्रोमोसोम नहीं होते हैं? अब देखो थोड़ी सी मैं इसमें आपको इंफॉर्मेशन देती हूँ कि सेक्स क्रोमोसोम होते क्या हैं। जैसे हम हैं, ह्यूमंस हैं, हमारे अंदर 26 जोड़े, सॉरी 23 जोड़े होते हैं, 23 पेयर होते हैं किसके, क्रोमोसोम के। और इन 23 जोड़ों में से एक, एक लास्ट वाला जो जोड़ा होता है वो सेक्स क्रोमोसोम होता है। क्रोमोसोम मतलब ये कि हम मेल हैं या फीमेल हैं वो कौन डिसाइड करेगा, वो ये लास्ट वाला क्रोमोसोम डिसाइड करता है। और हर ऑर्गेनिज्म के अंदर, ज्यादातर ऑर्गेनिज्म के अंदर इसी तरीके से डिसाइड होता है कि मेल है या फीमेल है, क्रोमोसोम से डिसाइड होता है। बट ओके, लेकिन आ, क्या होता है, कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे होते हैं जिनमें क्रोमोसोम से ही डिसाइड नहीं होता है कि वो मेल है या फीमेल है। ओके, तो यहाँ पर कौन सा ऐसा ऑर्गेनिज्म होता है जिसमें सेक्स क्रोमोसोम नहीं होता, नो सेक्स क्रोमोसोम, तो वो होता है लिजर्ड। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है यहाँ पर लिजर्ड के बारे में। लिजर्ड या फिर अगर आपके ऑप्शन में आए क्रोकोडाइल तो वो भी सही होगा। ठीक है, अगर आपके ऑप्शन में क्या लिखा है क्रोकोडाइल, तो इनके अंदर भी सेक्स क्रोमोसोम नहीं होता। तो कैसे डिसाइड होता है कि ये मेल है या फीमेल, कैसे बनेंगे? तो ये डिसाइड होता है टेम्परेचर से।
टेम्परेचर मतलब कि तापमान। अगर इनके अंडे, अगर आप उनको ठंड में रख दोगे, ठीक है, ठंड में मतलब कि 28 डिग्री सेल्सियस से कम टेम्परेचर पे अगर रख दोगे तो क्या होगा, ये मेल में बनेंगे, ठीक है, मेल पैदा होंगे फिर उन अंडों से। अगर आप इनको गर्मी में रख दोगे 28 डिग्री सेल्सियस से ऊपर तो फिर ये फीमेल में पैदा होंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है इसके बारे में। तो ये दोनों ही आपको याद रखना है, क्रोकोडाइल, लिजर्ड और कुछ टर्टल्स भी होते हैं, टर्टल्स, कुछ टर्टल। ओके, नेक्स्ट देखिए, which of the following is correct, इसमें से कौन सी चीज सही है? किडनी के बारे में है ये। All the blood in the body is absorbed through the kidney, all the blood in the body is absorbed through the kidney. शरीर का सारा रक्त गुर्दे द्वारा अवशोषित होता है। All the blood in the body passes through the kidney, खून किडनी से होकर गुजरता है। All the blood in the body is filtered through the kidney, सारा खून किडनी के जरिए फिल्टर होता है। All the blood in the body is made through the kidney, सारा खून किडनी से बनता है। तो कौन सी बात सही है? देखिए कौन सी बात सही है, हमें पता है कि किडनी का काम क्या है। किडनी का काम है रक्त को फिल्टर करना, ठीक है, रक्त को फिल्टर करना, खून को फिल्टर करना। तो फिल्टर करने के लिए सारा ब्लड उसमें से पास होगा तभी फिल्टर होगा, राइट। तो आंसर क्या होगा? सी। आंसर हमारा क्या होगा? C. Akanksha, Roshni, Lalit, everyone has right. Okay, next question, dialysis is related to, dialysis किससे संबंधित है? देखिए डायलिसिस का काम क्या है, इसको हम आर्टिफिशियल किडनी भी बोलते हैं। आर्टिफिशियल किडनी मतलब कि अगर किसी की किडनी खराब हो जाती है तो हम किडनी की जगह हम इसको डायलिसिस करवाने के लिए ले जाते हैं। ओके, तो आंसर क्या होगा? बी, गुर्दा। इसका काम है फिल्टर करना, ब्लड फिल्टर होता है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, Which one of the following human organ is responsible for detoxification of alcohol? Very important question. Detoxification word जैसे ही आए ना, detoxification, चाहे वो अल्कोहल हो या फिर जहर हो, ठीक है, पॉइजन, आंसर एक ही होगा। हमारी बॉडी में एक ऐसा ऑर्गन होता है जो डिटॉक्सिफिकेशन का काम करता है, चाहे कोई जहर खा ले, आ, मतलब एक लिमिट तक, जरूरी नहीं है कि सारे जहर का डिटॉक्सिफिकेशन हो पाए। ओके, तो पॉइजन, अल्कोहल या फिर ड्रग्स।
ड्रग्स मतलब कि जो भी दवाइयाँ वगैरह खाते हैं उसका भी इफेक्ट इस ऑर्गन पे उतना ही होता है, depending upon the type of drug. तो कौन सा ऑर्गन होता है जो डिटॉक्सिफिकेशन करता है? आप कहते हो ना कि आ, बहुत सारे बच्चों ने आंसर दे दिया है, liver is the right answer, very good. Okay, liver ही डिटॉक्सिफिकेशन करता है। कई बार ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि अगर किसी ने आदमी ने पॉइजन खाया है, ठीक है, जहर खाया है, तो उसका कौन सा ऑर्गन फेल हो जाएगा? कौन सा ऑर्गन फेल होगा बच्चों? ऑर्गन जो फेल होगा वो होगा सबसे पहले लीवर, और लीवर फेल होने की वजह से ही उसकी डेथ होगी, क्योंकि वो बेचारा डिटॉक्सिफिकेशन करते करते खराब हो जाता है। ओके, नेक्स्ट चलो, the organ affected by malaria. Malaria एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है और हमारे देश में मलेरिया बहुत ज्यादा फैला हुआ है, ठीक है, बहुत ज्यादा होता है। तो क्या होता है, बहुत सारे ऑर्गन्स इफेक्ट होते हैं। अगर ये सीवियर हो जाता है ना तो बहुत सारे ऑर्गन्स इफेक्ट होते हैं। सबसे पहले जो इफेक्ट होता है वो होता है number of RBC. Number of RBC याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, एनसीईआरटी में भी दे रखा है और आपकी एग्जाम में भी पूछ सकते हैं। नंबर ऑफ आरबीसी कम होने लग जाते हैं मलेरिया के अंदर, मतलब आपको अनीमिया होने लग जाएगा, खून की मतलब जो थकान बहुत जल्दी हो जाती है अनीमिया के अंदर। ओके, तो नंबर ऑफ आरबीसी कम होने की वजह से होते हैं। उसके बाद क्या होता है, लीवर पे भी इफेक्ट होता है इसका, लीवर भी धीरे धीरे खराब होने लग जाता है। फिर उसके बाद जो है स्प्लीन, स्प्लीन अगर बहुत ज्यादा, आ, बहुत ज्यादा अगर मलेरिया हो जाए, ठीक है, अगर बहुत ज्यादा एडवांस स्टेज पे चले जाए मलेरिया, तो स्प्लीन बर्स्ट हो सकता है, ठीक है, बर्स्ट हो सकता है क्योंकि आरबीसी का ग्रेवयार्ड होता है स्प्लीन। तो जो, जो भी आरबीसी खत्म होते रहते हैं वो उसे स्प्लीन हटाता रहता है। तो अब आरबीसी को ये खत्म करता रहता है मलेरिया, तो स्प्लीन भी बहुत ज्यादा इफेक्ट होता है, तो स्प्लीन बर्स्ट हो जाता है in case of severe situation of malaria, अगर बहुत ज्यादा सीवियर हो जाता है तो। आंसर क्या है, स्प्लीन। इसमें लीवर नहीं दे रखा, अगर लीवर दे रखा होता तो वो भी हो सकता था आपका आंसर। ओके, और चलो इतनी इंफॉर्मेशन बहुत है आपके लिए। इसकी एक दवाई बहुत ज्यादा पूछी जाती है, कुनीन, मलेरिया की एक दवाई होती है जो कि सिंचोना पेड़ की छाल से मिलती है, सिंकोना या चिंकोना बोलते हैं कुछ, सिंकोना पेड़ की छाल से मिलती है। और इसका एक डेरिवेटिव भी होता है क्लोरोक्वीन। ये सब क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, इसलिए बता रही हूं मैं। तो आपसे अगर पूछेंगे क्लोरोक्वीन, कि ये क्लोरोक्वीन जो दवाई है वो कौन सी बीमारी के उपचार के लिए यूज होती है, कौन सी बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए होती है, तो आप कहोगे मलेरिया। अगर आपसे पूछेंगे कि कुनीन कौन सी बीमारी के इलाज के लिए होती है तो आप कहोगे मलेरिया। बहुत ही इजी क्वेश्चन हो जाएगा ये तो, ठीक है, कि क्योंकि कुनीन सबको पता है। ज्यादातर क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि कुनीन कहाँ से हमें मिलता है, कुनीन कहाँ से मिलता है हमें, सिंकोना पेड़ की छाल से मिलता है, ठीक है। तो कितने क्वेश्चन हो गए आपके यहाँ पे, एक दो तीन, ठीक है, तीन क्वेश्चन हो गए। आपको ये चीजें, तीनों चीजें याद रखनी है इस क्वेश्चन से। मलेरिया क्योंकि हमारे देश में बहुत होता है, इस पे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, इंसुलिन इज अ, इंसुलिन क्या है, इंसुलिन क्या है, इंसुलिन एक प्रोटीन है, ठीक है, इसका जो नेचर है वो कौन सा है, प्रोटीन नेचर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंसुलिन तो आपको पता है ना सबको क्या होता है इंसुलिन, ये ग्लूकोज लिख देती हूँ यहाँ पे, ग्लूकोज का लेवल मेंटेन करता है हमारे ब्लड में, ठीक है। ये एक हार्मोन है, एक हार्मोन है जो कि ग्लूकोज का लेवल मेंटेन करता है हमारे ब्लड के अंदर और पेनक्रियास से रिलीज होता है, ठीक है। किससे रिलीज होता है, पेनक्रियास से रिलीज होता है, release from pancreas. Clear everyone? Next question चलते हैं। Which metal is present in insulin? Insulin बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पूछा जाता है कि वो किस कैसे नेचर का है, कौन सा मेटल होता है उसके अंदर, ठीक है। तो आपको ये पता होना चाहिए कि कौन सी धातु होती है इसके अंदर, धातु कौन सी होती है, टिन, कॉपर, जिंक या फिर एल्यूमिनियम। इसके अंदर होता है जिंक, यानी कि जस्ता, ठीक है, जिंक होता है इसके अंदर, इंसुलिन के अंदर, प्रोटीन के अलावा। हाँ, तो आकांक्षा ने, राजकुमार ने सही आंसर दिया है, ठीक है, जेड एन जिंक होता है इसमें। Next, which of the following is the first living cloned genetic engineered organism by human? क्या क्वेश्चन है? क्वेश्चन में ये पूछ रहा है कि कौन सा मानव द्वारा पहला जीवित क्लोन बनाया गया है, ठीक है। आई थिंक ऐसे ही लिखते होंगे डॉली। तो डॉली एक ऐसा क्लोन है जो कि मानव द्वारा सबसे पहला बनाया गया क्लोन है। लेकिन क्वेश्चन अगर ये होता कि सबसे पहला मैमल जो कि क्लोन किया गया तो ये ज्यादा सही होता। ओके, सबसे पहला मैमल जो कि सबसे पहले ह्यूमन से क्लोन किया गया तो वो होगा डॉली। अदरवाइज इससे पहले एक, अ, एक यूनिसेलुलर एक कोशिकीय जीव को क्लोन किया गया था। ओके, एक बहुत ही नहीं, ये, ए, एक कोशिकीय नहीं था, वो निमेटोड था। ठीक है, तो ये एक मैमल है, डॉली एक मैमल है, स्तनधारी है, जो सबसे पहले मानव ने क्लोन किया था। Which one was the first successful cloned animal? अब देखो यहाँ पर क्या पूछा है कि जो एनिमल क्लोन हुआ था वो कौन से टाइप का था। हमें ये पता है कि उसको कहते हैं, उसका नाम दिया गया था डॉली, लेकिन ये डॉली क्या है? क्या ये एक शीप है, क्या ये गिब्बन है, क्या ये एक शीप है, क्या ये गिब्बन है, क्या रैबिट है, या फिर इनमें से कोई भी नहीं? जल्दी बताइए क्या है डॉली? डॉली एक शीप है। जी, मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था इसकी बर्थ एनिवर्सरी, डेथ एनिवर्सरी, वो सारी इंफॉर्मेशन दी थी। ठीक है, तो ये क्या है, एक भेड़ है। Next, the sugar present in DNA. DNA के अंदर कौन सी शुगर प्रेजेंट होती है? देखो डीएनए का जो फुल फॉर्म होती है वो होती है डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। ठीक है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। तो ये इसमें जो शुगर होती है उसमें भी डीऑक्सी लगा होता है। ठीक है, डीऑक्सी राइबोस शुगर होती है, ऐसे याद कर लो आप इसके नाम। ठीक है, तो क्या है, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड के अंदर डीऑक्सी राइबोस शुगर होती है। और अगर आरएनए का वैसे आज अभी तक पूछा तो नहीं है, लेकिन अगर आरएनए का पूछे तो आप कहोगे राइबोस शुगर होती है, क्योंकि उसमें डीऑक्सी नहीं लगा हुआ। क्लियर? तो इसमें आंसर क्या है हमारा, सी, डीऑक्सी राइबोस शुगर। ये जो शुगर है ये फाइव कार्बन शुगर होती है, इसको कभी-कभी पेंटोज शुगर भी लिख देते हैं। ओके, पेंटोज शुगर होती है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, the number of bones in an adult human body. ये तो बहुत ही बेसिक क्वेश्चन हो गया है ना, बहुत छोटी क्लासेस में पढ़ते हैं ये, तो ये तो आपको सबको पता ही होगा कि टू जीरो सिक्स होती हैं, दो सौ छह हड्डियां होती हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, which of the following type of light are strongly absorb by the plant. ये क्वेश्चन हमारा प्रकाश संश्लेषण से है। निम्नलिखित में से किस प्रकार का प्रकाश पौधों द्वारा सबसे ज्यादा अवशोषित किया जाता है? किस चीज के लिए? प्रकाश संश्लेषण के लिए, यानी कि फोटोसिंथेसिस के लिए। फोटोसिंथेसिस के लिए कौन सी वाली वेवलेंथ लाइट की सबसे ज्यादा प्लांट एब्जॉर्ब करते हैं? जल्दी बताइए कौन सी वाली? Violet and orange, blue and red, indigo and yellow, yellow and violet. तो इसका आंसर है ब्लू एंड रेड, ये याद रखना, ठीक है, ब्लू एंड रेड। अगर स्पेसिफिकली पूछे दोनों में से तो आप बोलोगे रेड, ठीक है, रेड सबसे ज्यादा करते हैं, अदरवाइज बहुत कम डिफरेंस होता है, दोनों लगभग एक जैसे ही एब्जॉर्ब करता है प्लांट। ओके, ग्रीन सबसे कम करता है। अगर पूछेंगे सबसे कम कौन सा करता है तो कहोगे आप ग्रीन से कम एब्जॉर्ब करता है, सबसे कम अवशोषित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए, study of zoology deals with. Zoology का जो अध्ययन है वो किस चीज से संबंधित है? Living animals only, living plants only, both living and dead animals, both living and dead plants. किस, क्या चीज हम इसमें स्टडी करते हैं? देखो ये तो सबको पता है कि जूलॉजी और बॉटनी दो होते हैं बायोलॉजी में, है ना, बेसिक डिवीजन जूलॉजी और बॉटनी। जूलॉजी में हम एनिमल्स के बारे में स्टडी करते हैं और बॉटनी में प्लांट्स के बारे में स्टडी। लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि जूलॉजी और बॉटनी दोनों में ही हम दोनों तरीके के ऑर्गेनिज्म के बारे में स्टडी करते हैं, लिविंग भी और डेड भी, जीवित भी और मृत भी। इसमें हिंदी में नहीं लिखा है इसलिए बता रही हूँ, जीवित भी और मृत दोनों ही प्रकार के एनिमल्स की हम स्टडी करते हैं जूलॉजी में, और बॉटनी में लिविंग और डेड प्लांट्स की स्टडी करते हैं। क्लियर एवरीवन? नेक्स्ट देखिए, the study of flower is known as. Flower की स्टडी को क्या बोला जाता है? जो मेरी फर्स्ट क्लास थी उसमें सारी स्टडी के बारे में बता रखा है, अगर आपने याद नहीं किया हो, उसमें कुछ लॉजिक नहीं होता है क्लास में, उसकी क्लास में, क्योंकि उसमें सिर्फ याद करना होता है आपको कि इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं, इसकी स्टडी को क्या बोलते हैं। तो जो मेन टॉपिक्स हैं जो ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं उसके बारे में मैंने उस क्लास में बता रखा है। आप चाहें तो मेरे हमारे जो gyanpeeth की चैनल है उस पर जा करके आप देख सकते हैं उस क्लास को, ठीक है। तो उसमें मैंने आपको बता रखा है what is the study of flower, फूलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है, इसको बोला जाता है एंथोलॉजी। आप एंथो वर्ड से याद कर सकते हो क्योंकि एंथर, एंथर फूल के अंदर होता है। ओके, एंथर किसके अंदर होता है? फूल के अंदर। अगर आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा ये कि फूल के अंदर एंथर होता है, यानी मेल जो, मेल वाला जो पार्ट होता है इसका।
ठीक है, तो एंथोलॉजी फूलों के अध्ययन को कहा जाता है। क्लियर एवरीवन? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। Biologists have so far known, found and identified a large number of species in plant and animal kingdom. In terms of number, the largest found and identified so far is from among the. देखो क्वेश्चन बहुत बड़ा कर दिया, टाइम वेस्ट करवाते हैं ये लोग, है ना। सीधे सीधे बोल सकते हैं कि सबसे ज्यादा स्पीशीज कौन से वाले फाइलम में है, इतना पढ़ लो, ठीक है। इसमें पूछा है कि largest number of species, number of species, सबसे ज्यादा प्रकार के स्पीशीज यानी कि, अ, जातियां बोलते हैं आई थिंक, ठीक है। तो लार्जेस्ट नंबर ऑफ स्पीशीज कौन से वाले फाइलम में है, तो कौन से में होता है, फंजाई में, इंसेक्ट में, प्लांट में या बैक्टीरिया में? सबसे ज्यादा होते हैं इंसेक्ट्स। वैसे यहाँ पर अगर आर्थ्रोपोड्स लिखा होता, आर्थ्रोपोड्स, तो ज्यादा सही रहता आंसर हमारा, ठीक है, क्योंकि आर्थ्रोपोड्स एक ऐसा ग्रुप है जिसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज पाए जाते हैं। पूरे जितने भी जंतु हैं हमारे, अ, पूरे प्लांट अर्थ पे, उन सब में सबसे ज्यादा जीव किसमें पाए जाते हैं, आर्थ्रोपोड्स में। लेकिन उसका एक टाइप है इंसेक्ट्स, तो इंसेक्ट्स भी आप लिख सकते हो। क्लियर एवरीवन? तो यहाँ पर हमारे सारे क्वेश्चन आज के कंप्लीट होते हैं। आज के क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप जितना भी मैंने उसमें आपको एडिशनल नॉलेज दी है वो भी सारा आपका एग्जाम ओरिएंटेड है। gyanpeeth आपको पता है कि एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाने के लिए ही फेमस है, तो आप इसको बिल्कुल भी एक भी पॉइंट मिस नहीं करिएगा। और अगर एक बार भी नहीं होता है तो बार-बार इसको डबल की स्पीड पे देखिएगा, जिससे कि आपको सारी चीजें याद हो जाएं। ठीक है, फिर मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट क्वेश्चंस के साथ। तब तक बाय बाय।